कार्तिक कृष्ण पक्ष एकादशी कब है? रमा एकादशी कब है? आइए जानें व्रत, पूजन विधि और कथा। दोस्तों, Anubhav Gyan Ganga चैनल पर आपका स्वागत है। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को रमा एकादशी के नाम से जाना जाता है। रमा एकादशी दिवाली से पाँच दिन पहले आती है। कहते हैं कि रमा एकादशी से दिवाली उत्सव की शुरुआत हो जाती है। इस एकादशी पर भगवान विष्णु संग माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। माँ लक्ष्मी का एक नाम रमा भी है। रमा एकादशी व्रत के प्रताप से व्यक्ति पापों से छुटकारा पाता है और मृत्यु के पश्चात उसे मुक्ति मिल जाती है। इतना ही नहीं, रमा एकादशी का व्रत सुख, सौभाग्य और समृद्धिदायक माना गया है। आइए जानें 2023 में रमा एकादशी की मुहूर्त और महत्व। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की रमा एकादशी तिथि 8 नवंबर 2023 को सुबह आठ बजकर तेईस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 9 नवंबर 2023 को सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट पर खत्म होगी। रमा एकादशी 9 नवंबर 2023 गुरुवार को है। एकादशी व्रत करने से व्यक्ति के समस्त पाप मिट जाते हैं और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से जातक को जीवन में कभी भी आर्थिक संकट का सामना नहीं करना पड़ता है। रमा एकादशी पूजा का समय सुबह छः बजकर उनतालीस मिनट से अगले दिन सुबह आठ बजे तक है। रमा एकादशी का व्रत पारण 10 नवंबर को सुबह छः उनतालीस से आठ पचास के बीच में पारण करना शुभ होगा। इस दिन द्वादशी तिथि दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पर समाप्त होगी। रमा एकादशी व्रत का महत्व। कार्तिक माह में भगवान विष्णु जी की पूजा का विशेष महत्व है। ऐसे में कार्तिक की रमा एकादशी का व्रत समस्त पापों को नष्ट करने वाला माना जाता है। इससे ब्रह्म हत्या जैसे महापाप भी दूर होते हैं। सौभाग्यवती स्त्रियों के लिए यह व्रत सुख और सौभाग्यप्रद माना गया है। ये एकादशी दिवाली से पहले आती है। ऐसे में इस दिन व्रत करने से माँ लक्ष्मी व्रती को ऐश्वर्य, कीर्ति, धन और संपत्ति से परिपूर्ण रहने का आशीर्वाद देती हैं। रमा एकादशी के दिन गीता का पाठ करने से बहुत महत्व बताया गया है। इस दिन शाम के समय भगवान विष्णु की विशेष पूजा की जाती है। अगले दिन मंदिर में जाकर अन्नदान देने का अक्षय फल की प्राप्ति होती है। रमा एकादशी व्रत कथा।
एक पौराणिक कथा के अनुसार एक नगर में मुचुकंद नाम के एक प्रतापी राजा थे। उनकी चंद्रभागा नाम की एक पुत्री थी। राजा ने अपनी बेटी का विवाह राजा चंद्रसेन के बेटे शोभन के साथ कर दिया। शोभन एक समय बिना खाए नहीं रह सकता था। शोभन एक बार कार्तिक मास के महीने में अपनी पत्नी के साथ ससुराल आया। तभी रमा एकादशी का व्रत पड़ा। चंद्रभागा के गृह राज्य में सभी रमा एकादशी का नियम पूर्वक व्रत करते थे और ऐसा करने के लिए शोभन से भी कहा गया। शोभन इस बात को लेकर परेशान हो गया कि वह एक पल भी भूखा नहीं रह सकता, तो वह रमा एकादशी व्रत कैसे करेगा। वह इसी परेशानी के साथ अपनी पत्नी के पास गया और उपाय बताने के लिए कहा। चंद्रभागा ने कहा कि अगर ऐसा है तो आपको राज्य के बाहर जाना पड़ेगा, क्योंकि राज्य में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इस व्रत नियम का पालन न करता हो। यहाँ तक कि इस दिन राज्य के जीव जंतु भी भोजन नहीं करते। आखिरकार शोभन को रमा एकादशी उपवास करना पड़ा, लेकिन पारण करने से पहले उसकी मृत्यु हो गई। चंद्रभागा ने पति के साथ खुद को सती नहीं किया और पिता के यहाँ रहने लगी। उधर एकादशी व्रत के पुण्य से शोभन को अगले जन्म में मंदराचल पर्वत पर आलीशान राज्य प्राप्त हुआ। एक बार मुचुकुंदपुर के ब्राह्मण तीर्थ यात्रा करते हुए शोभन के दिव्य नगर पहुँचे। उन्होंने सिंहासन पर विराजमान शोभन को देखते ही पहचान लिया। ब्राह्मणों को देखकर शोभन सिंहासन से उठे और पूछा, यह सब कैसे हुआ? तीर्थ यात्रा से लौटकर ब्राह्मणों ने चंद्रभागा को यह बात बताई। चंद्रभागा बहुत खुश हुई और पति के पास जाने के लिए व्याकुल हो उठी। वह वाम ऋषि के आश्रम पहुंची। चंद्रभागा मंदराचल पर्वत पर पति शोभन के साथ पहुंची। अपने एकादशी व्रतों के पुण्य का फल शोभन को देते हुए उसके सिंहासन व राज्य को चिरकाल के लिए स्थिर कर लिया। तभी से मान्यता है कि जो इस व्रत को रखता है वह ब्रह्म हत्या जैसे पाप से मुक्त हो जाता है और उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, मेरी यही कामना है कि भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहे। तो चैनल पर अगर पहली बार आए हों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। यहाँ से आपको उचित और सही समय पर अच्छी जानकारी मिलती रहेगी और एकदम सटीक। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूलें। जय माता दी। Thank you so much. धन्यवाद।